तो देखिए क्या पावर्स हैं वित्त व्यवस्था में। वित्त। तो वित्त बहुत इजी है, जैसा आपने पंचायत में समझा था वैसे ही देखिए यहाँ भी विधानमंडल को, राज्य के विधानमंडल को, राज्य की विधायिका को पावर्स हैं। तो देखिए राज्य की जो विधायिका है, राज्य की विधायिका ये क्या कर सकते हैं? राज्य की विधायिका जो है वो नगर पालिकाओं को, नगर पालिका को कर, चुंगी, यात्री कर आदि लगाने का अधिकार दे सकती है, लगाने का अधिकार दे सकती है। और दिया भी है, बहुत से इसमें से अधिकार दिए हैं, दे सकती है। देखो पंचायतों को भी ऐसे ही कर लगाने का अधिकार दे सकती है राज्य सरकार, तो नगर पालिकाओं को भी है। तो आप देखते हो बहुत से कुछ कर होते हैं, चुंगी है, और जो नगर पालिकाएँ होती हैं वो इस तरह के टैक्स लगाती हैं, जैसे हाउस टैक्स लगा लिया, जल कर लगा देते हैं, पानी आप लेते हो तो उस पर टैक्स लगता है, पथ कर लगा सकते हैं, प्रकाश कर लगा सकते हैं, लाइट की व्यवस्था रोड पे है तो उस पर टैक्स लगा सकते हैं। आप देखते हो पेशा कर यानी प्रोफेशन आपका है उस पर भी कर लगा सकते हैं। तो इस तरह के कुछ कर लगाने की शक्तियाँ, चुंगी, यात्री कर आदि लगाने की शक्ति राज्य सरकार जो है वो नगर पालिका को दे सकती है कि आप लगाइए, वसूलिए, ऐसा कर सकती है। किया भी गया है, बहुत से कर मिलते हैं पालिकाओं को लगाने के लिए। दूसरा क्या हो सकता है कि राज्य स्वयं कर लगाए, स्वयं कर लगाकर और संग्रहित कर ले, उसको संग्रहण करके नगर पालिका को सौंप दे, नगर पालिका को सौंप सकती है, सौंप सकती है। तो ऊपर वाली ही बात है, वही चीज़ें नगर पालिका को ना अधिकृत करके राज्य स्वयं लगा ले टैक्स और उसको वसूल ले, उसके बाद वो पैसा जो है वो नगर पालिकाओं को दे दे कि आप इससे अपना कार्य करिए। तो दोनों तरीके से पैसा पहुंच रहा है। तो कुछ चीज़ों में अधिकार दिया गया है, कुछ चीज़ें राज्य देती है जाके। बाकी राज्य की निधि से अनुदान भी जैसे पंचायतों को दिया जाता है वैसे ही इनको भी मिलता है। कुछ पैसा केंद्र से भी मिलता है, वो हम भी हम बात करेंगे। यहाँ पे हम राज्य से बात कर लें, यानी कि अनुदान के रूप में, अनुदान के रूप में।
ये सब राज्य जो वित्त आयोग होता है वो सजेशन देता है कैसे क्या करो, तो उसी अनुसार इनको मिलता है। पंचायतों को भी वही सजेशन देता है राज्य वित्त आयोग ही। तो अनुदान के रूप में पैसा मिल सकता है और इनकी एक निधि गठित की जाएगी, यानी इनका एक अकाउंट बनाया जाएगा, वो भी राज्य विधानमंडल इनकी निधि का गठन कर सकता है। निधि का गठन, निधि का गठन जो है वही राज्य की विधायिका करेगी। तो ये इनके वित्त का एक सिस्टम है पूरा कि कुछ टैक्स ये लगा सकते हैं, कुछ टैक्स राज्य लगा के उसका पैसा इनको दे सकती है और अनुदान के रूप में दे सकती है। निधि का गठन, इसमें कर्ज भी आता है, कर्ज भी दे सकती है जो नगर पालिकाएँ हैं और पंचायतें भी कर्ज ले सकती हैं, राज्य सरकार से भी कर्ज ले सकती हैं और वित्तीय संस्थाओं से भी ले सकती हैं, जैसे बैंक वगैरह से। तो वित्तीय संस्थाओं से जब कर्ज लेंगे तो राज्य सरकार की परमिशन से लेंगे। तो ये है। तो इस तरह से जो नगर पालिकाएँ हैं इनका अगर हम ओवरऑल देखें, इस चीज़ को आप बेसिक जानकारी समझ गए, तो अगर हम देखें तो वित्तीय स्रोत इनके पांच हैं, पांच तरह से पैसा इनके पास आता है। इनके पास जो है पांच स्रोत हैं। पहला है कर, कर राजस्व, यानी कि टैक्स से। अभी हमने बताया ना कि इनको अगर टैक्स लगाने की पावर मिल गई, जैसे इनको पावर मिली कि आप हाउस टैक्स लगाइए, आप रोड टैक्स लगाइए, आप पैसा पे लगाइए, प्रोफेशन टैक्स लगाइए, तो वो सब टैक्स से लगाते हैं और वसूलते हैं। देखिए ग्राम पंचायतें ज़्यादा नहीं वसूल पाती हैं, लेकिन नगर पालिकाएँ वसूल लेती हैं क्योंकि वहाँ पर सिस्टम उनका है इस तरह से। अब देखिए जैसे कि बाज़ार पे कर है, तो शहरों में जो मार्केट होती हैं, बड़ी-बड़ी मार्केट होती हैं, वहाँ पे टैक्स वसूल लेते हैं दुकानों से वो बाज़ार कर वगैरह। लेकिन गांव देहात में जो बाज़ार वगैरह होते हैं, मेला वगैरह होते हैं, तो उसमें प्रधान वगैरह टैक्स वसूलने में थोड़ा बहुत झंझट का काम है, क्योंकि उनका ये मानना है कि जिन लोगों के बीच में हम 24 घंटे रहते हैं, पास पड़ोस में घर हैं, वही लोग मिलके बाज़ार लगाते हैं, उन्हीं से अगर हम 10-20 रुपये टैक्स वसूलेंगे तो हम जीत ही नहीं पाएंगे। बहुत इसमें व्यवहारिक रूप से बड़ी कठिनाई उनको नज़र आती है, इसीलिए बहुत सी पंचायतें अपने टैक्स पावर का इस्तेमाल करती ही नहीं हैं। अगर आप गांव में रहते होंगे तो देखते होंगे बाज़ार कर, मेला कर या हाउस टैक्स, इस तरह का संपत्ति कर वगैरह कोई कुछ लगाता ही नहीं है, तो क्योंकि उसको वसूलना बहुत कठिन है। तो राज्य ही करता है जो कुछ करता है। लेकिन यहाँ नगर पालिकाओं में ये देखा जाता है चूँकि बड़े एरिया होते हैं तो यहाँ पर ये वसूली हो जाती है इस तरह की, जैसे हाउस टैक्स है, जल कर है, प्रकाश कर है, पेशा कर है, बाजार कर है, इस तरह के जो कर हैं वो वसूल लेते हैं। तो एक स्रोत तो इनका राजस्व से हो जाता है। दूसरा कुछ शुल्क यानी गैर कर राजस्व इनको मिल जाता है। गैर कर राजस्व, अगर कर राजस्व में आप लिखना चाहो तो जैसे संपत्ति पे लगाते हैं ये, संपत्ति कर, पेशा कर, जल कर, जल पे लगाते हैं, प्रकाश कर, प्रकाश पे टैक्स लगाते हैं आदि, बहुत से हैं। बाजार कर, बाजार कर लिख सकते हैं आप। गैर कर राजस्व में जैसे निगम फीस, निगम अगर है तो निगम शुल्क लगाता है, कोई जुर्माना वगैरह अगर है तो जुर्माना आदि। तो ये टैक्स नहीं है लेकिन फिर भी ये भी आय होती है नगर पालिकाओं की। और कहाँ से इनको पैसा मिल सकता है? इनको अनुदान से पैसा मिलता है। अनुदान इनको राज्य से भी मिलता है और केंद्र से भी मिलता है। और कैसे पैसा मिल सकता है? इनको कर्ज के रूप में भी पैसा प्राप्त कर सकते हैं। कर्ज ये जो है राज्य से भी ले सकते हैं और वित्तीय संस्थानों से भी ले सकते हैं। वित्तीय संस्थान, बैंक वगैरह, तो वित्तीय संस्थान से राज्य सरकार की परमिशन से, राज्य की स्वीकृति से, अपने मन से नहीं, स्वीकृति लेकर के आप कोई प्रोजेक्ट है आपका तो उसके लिए कर्ज भी ले सकते हैं। और क्या स्रोत है? और एक स्रोत है हस्तांतरण का, तो उनके पास पैसा ट्रांसफ़र किया जाता है। तो ये पांच स्रोत जो है इनको वित्त के लिए मिलते हैं। और ये सब कुछ जो है वो जो राज्य की विधायिका है उसके नियंत्रण में है, यानी कौन से टैक्स लगाओगे, कौन सी शुल्क वगैरह लगाओगे, ये सब राज्य विधानमंडल आपको अथराइज करेगा, तभी आप प्राप्त करोगे। अनुदान, ये सब अनुदान वगैरह, हस्तांतरण वगैरह, ये राज्य का वित्त आयोग सलाह देता है, मशविरा, उसी के आधार पे एक्शन होते हैं। कर्ज भी आप ले सकते हैं वित्तीय संस्थानों से भी और राज्य से भी कर्ज ले सकते हैं। तो ये स्थानीय स्वशासन के वित्तीय स्रोत हैं। अब यहाँ पर हमने वित्त की बात कर ली, कैसे कैसे इनको पैसा मिल रहा है। अब जब वित्त की बात की है तो वित्त आयोग की बात कर लेते हैं साथ में ही। वित्त आयोग वही है जो पंचायतों में था, यानी कि पंचायतों और नगर पालिकाओं के लिए वित्त आयोग और चुनाव आयोग दोनों एक ही बॉडी है, मतलब सेम बॉडी दोनों जगह फंक्शन करती हैं। तो ये है हमारा राज्य वित्त आयोग। यही राज्य वित्त आयोग पंचायतों में भी था, वही यहाँ भी है। तो राज्य वित्त आयोग पाँच वर्ष पे इसका गठन होता है। पाँच वर्ष पर कौन गठन करता है? राज्यपाल करते हैं इसका गठन। कार्य क्या है इनके? इनके प्रमुख कार्य जो हैं वो जानना जरूरी है कि ये काम क्या करते हैं। कार्य देखिए, राज्य वित्त आयोग के कार्य बिल्कुल वैसे ही हैं जो आपने पंचायती राज में पढ़े थे। वो पंचायतों के लिए वही काम करते हैं, वही काम वो नगर पालिकाओं के लिए करते हैं। तो सिर्फ शब्द बदल देना है आपको, सेम वही कार्य है। यानी कि पहला इनका कार्य तो देखिए वही है कि नगर पालिका नगर पालिका की वित्तीय मजबूती कैसे हो, यानी फाइनेंस की जो उनकी कंडीशन है वो कैसे हो, वित्तीय मजबूती हेतु सुझाव देंगे। ये देंगे सुझाव कि कैसे कैसे नगर पालिकाओं की वित्तीय मजबूती हो। यही चीज़ जब आप पंचायत के लिए बता रहे होंगे तो बस यहाँ पे आपको पंचायत कह देना है कि पंचायतों की वित्तीय मजबूती है तो सुझाव देते हैं, क्योंकि वही पर्सन है। दूसरा देखिए, ये सुझाव देते हैं कि कौन से टैक्स वगैरह जो है लगाने के अधिकार दिया जाए नगर पालिकाओं को, और राज्य जो कर वगैरह वसूल रही है उसमें से कितना हिस्सा नगर पालिकाओं को दिया जाए। यानी कि आप कह सकते हो कि राज्य की निधि से नगर पालिकाओं के हिस्सेदारी कितनी हो। राज्य की निधि में नगर पालिकाओं की की हिस्सा उनका कितना हो, हिस्सेदारी पर सुझाव ये देते हैं कि कितना उनको आप ट्रांसफ़र करिए, कितना अधिकार उनको दीजिए। अनुदान, राज्य की निधि से अनुदान पर सुझाव, यही सुझाव देते हैं कि कितना जो है आप अनुदान दीजिए इनको, नगर पालिकाओं को। इसके अतिरिक्त राज्यपाल अगर नगर पालिकाओं के वित्तीय मामलों को लेकर के कोई अन्य कार्य सौंपता है तो वो भी इनको करना होता है। यानी कि राज्यपाल द्वारा सौंपा गया कार्य, राज्यपाल द्वारा वित्तीय मामलों को लेकर के सौंपा गया कार्य, वित्तीय मामलों से संबंधित सौंपे गए कार्य। कोई इसमें कठिनाई नहीं है, सेम वही है जो पंचायती राज में आपने पढ़ा था, बस यहाँ पे नगर पालिका की जगह पंचायत शब्द आ गया है। यही काम वो पंचायतों के लिए करते हैं, वही काम वो नगर पालिकाओं के लिए करते हैं और यही सुझाव देते हैं। उसी के अनुसार जो है एक्शन होता है और नगर पालिकाओं की शक्तियाँ और उनको वित्तीय जो अधिकार हैं वो दिए जाते हैं, अनुदान वगैरह दिए जाते हैं। चलिए अब और बात कर लेते हैं, कुछ और संस्थाएँ जो इससे रिलेटेड हैं उन पे बात कर लेते हैं। इसी संशोधन के तहत, चौहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत उनका भी गठन किया गया। तो देखिए यहाँ पर जो एक संस्था है वो है जिला योजना समिति। जिला योजना समिति, जिला योजना समिति जो होती है वो ज़िले पर गठित की जाती है और ये नगर पालिकाओं और पंचायती राज से भी रिलेटेड है, यानी दोनों से रिलेटेड है। ये लाई इस वाले में संशोधन में गई, लेकिन ये दोनों के लिए फंक्शन करती है। क्या है जिला योजना समिति? ये जो है प्रत्येक ज़िले पर होती है, प्रत्येक ज़िले में होती है। ये पहले देखें कि ये क्यों होती है, इसके कार्य क्या हैं। तो इसके कार्य हैं, इसका पहला कार्य तो ये होता है कि जो आ, आपकी जो ज़िले में, यानी ज़िले में जितनी भी नगर पालिकाएँ हैं, ज़िले की नगर पालिका पालिकाओं, देखिए एक ज़िला बड़ा होता है, ज़िले में कई शहर नगर हो सकते हैं, तो उसमें कई नगर पालिकाएँ हो सकती हैं। तो ज़िले की जितनी भी नगर पालिकाएँ हैं प्लस जो भी पंचायतें हैं, यानी नगर पालिकाएँ और पंचायतें दोनों के लिए ये काम करते हैं। तो ज़िले की नगर पालिकाओं और पंचायतों की तैयार योजनाओं को संगठित करते हैं। ये तैयार योजनाओं को संगठित करना, ऑर्गेनाइज करना, संगठित करना और जिला स्तर पर विकास योजनाओं का प्रारूप भी ये तैयार करते हैं। जिला स्तर पर विकास की योजनाएँ जो होती हैं, विकास की योजनाओं का प्रारूप तैयार करना, प्रारूप तैयार करते हैं ये। यानी कि जो भी नगर पालिकाएँ योजनाएँ बना रही हैं, जो भी पंचायतें अपने प्लान बना रही हैं, उन सबको ये संगठित करते हैं और जिला स्तर पर विकास की योजनाओं का प्रारूप तैयार करते हैं जिला योजना समिति, इसमें अध्यक्ष होते हैं। तो ये इनका प्रमुख रूप से कार्य है। और जो अध्यक्ष होता है वो इन सब योजनाओं को जो है, जो भी समिति, देखिए इस समिति का एक अध्यक्ष होगा, तो जो अध्यक्ष है, अध्यक्ष जो है इस समिति द्वारा जो निर्णय होता है, समिति द्वारा अनुमोदित योजनाओं को राज्य सरकार के पास में भेजता है। योजनाओं को राज्य सरकार के पास भेजता है। तो आप समझ गए कि ये जो ज़िले पे एक जिला योजना समिति बनाई जाती है, ये प्रत्येक ज़िले में होती है और ये नगर पालिकाओं के लिए भी है और पंचायतों के लिए भी है, दोनों के लिए काम करती है। जो भी नगर पालिकाएँ या पंचायत अपनी योजनाएँ बनाती हैं, प्लान बनाती हैं, उनको ये ऑर्गेनाइज करते हैं, संगठित करते हैं।
और जिला स्तर पर विकास की योजनाओं का प्रारूप भी तैयार करते हैं। तो ये समिति जो भी डिसीजन लेती है तो इसका जो अध्यक्ष होता है वो समिति द्वारा अनुमोदित की गई योजनाओं को राज्य सरकार के पास में भेज देता है। अब ये जो जिला योजना समिति है, यहाँ पर इनके फंक्शन क्या-क्या होंगे, ये हमने प्रमुख फंक्शन बताए जो दिए जाते हैं सामान्यतः। तो जिला योजना समिति के जो कार्य हैं, पहली चीज़ जो इनकी निर्वाचन प्रणाली है, निर्वाचन प्रणाली यानी कि ये कैसे बनेगी समिति, इसमें मेंबर कौन-कौन होंगे, उनका कैसे इलेक्शन होगा, या इनका जो, इनकी जो संरचना है, इन सब पर कौन तय करता है, ये राज्य विधानमंडल तय करता है, विधानमंडल तय करता है। देखिए, राज्य विधानमंडल को पावर है कि जिला योजना समिति की संरचना कैसी होगी वो तय करेगा। यहाँ पर जो मेंबर वगैरह होंगे उनका इलेक्शन कैसे होगा, कैसे प्रणाली होगी वो तय करेगा। इनके फंक्शन क्या होंगे वो भी राज्य विधानमंडल तय करेगा। लेकिन एक चीज़ है, एक चीज़ ये है कि इसमें जो मेंबर होंगे उन मेंबर में चार बटे पाँच मेंबर वो जो है इलेक्शन के द्वारा चुने जाएंगे। किनमें से? जो नगर पालिकाओं के सदस्य हैं और जो पंचायत के हैं, इन दोनों के ही द्वारा और इन्हीं में से चुने जाएंगे, क्योंकि ये दोनों का काम करते हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ बस आपको लिख लेना है कि इस समिति में जो है चार बटे पाँच सदस्य, चार बटे पाँच सदस्य जो है वो नगर पालिका प्लस पंचायत के सदस्यों द्वारा, ये जिला स्तर पे सदस्यों द्वारा उन्हीं में से चुने जाते हैं, चुने जाते हैं। अब वो कैसे क्या प्रक्रिया होगी वो सब राज्य विधानमंडल तय करेगा। यानी चार बटे पाँच सदस्य जो हैं वो नगर पालिका और पंचायत के जो मिला के सदस्य हैं उनके द्वारा और उन्हीं में से चुने जाएंगे, उन्हीं में से कुछ लोगों को चुना जाएगा जो इस समिति के मेंबर होंगे, और इसमें एक अध्यक्ष होगा, उसका काम ये रहेगा। तो ये चीज़ एक इम्पॉर्टेंट है। ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि जिला योजना समिति में कितने मेंबर इलेक्टेड होते हैं, तो वो चार बटे पाँच सदस्य होते हैं जो नगर पालिका और पंचायत के निर्वाचित सदस्य लिख लीजिए, क्योंकि इसमें कुछ मनोनीत भी है ना, निर्वाचित सदस्यों द्वारा उन्हीं में से चुने जाते हैं। तो ये हो गया। अब एक और समिति होती है। ये समिति जो आपने देखी जिला योजना समिति, ये प्रत्येक जिले में होती है, हर जिले में होती है, हर जिले की नगर पालिका और पंचायतों को ये फंक्शन करती है। लेकिन एक महानगर के लिए अलग होती है, महानगर योजना समिति उसको कहते हैं। महानगर बहुत बड़ा एरिया होता है, जनसंख्या भी काफ़ी वहाँ होती है, तो महानगर के लिए एक अलग महानगर योजना समिति होती है। वो देखिए क्या है, महानगर योजना समिति। ये कहाँ होती है? प्रत्येक महानगर में होती है। महानगर में सब दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, बेंगलुरु, ये सब क्या है? महानगर हैं। तो ये महानगर में है महानगर योजना समिति। इसका भी कार्य बिल्कुल जिला योजना समिति की तरह होता है, लेकिन ये महानगर के लिए होता है। ये क्या करते हैं, इनका कार्य क्या है? इनका कार्य है महानगर विकास योजनाओं का प्रारूप तैयार करना। विकास योजनाओं का प्रारूप तैयार करना, ये इनका कार्य है। अब यहाँ पे भी इनकी संरचना कैसी होगी, यानी कौन-कौन होगा इसमें, इनके कार्य क्या-क्या होंगे, प्लस इनका मतलब निर्वाचन कैसे होगा, किस प्रकार से इसमें सदस्यों को लिया जाएगा, ये कौन तय करता है? ये राज्य विधानमंडल तय करेगा, तय करेगा। ये इसकी संरचना, इसके कार्य, इसका निर्वाचन, ये राज्य विधानमंडल तय करेगा। लेकिन यहाँ भी एक चीज़ है, वो ये है कि दो बटा तीन सदस्य जो होंगे इस समिति में, जो मेंबर होंगे, उसमें से दो बटा तीन सदस्य वो कहाँ से आएंगे, वो पहले से तय है। वो बिल्कुल वही है कि नगर पालिका प्लस पंचायत। तो दो बटा तीन सदस्य वो नगर पालिका प्लस पंचायत के निर्वाचित सदस्यों में से, सदस्यों द्वारा उन्हीं में से, उन्हीं में से चुने जाएंगे। तो ये इसमें आप बस इतना याद रखिएगा कि महानगर योजना समिति में दो बटा तीन सदस्य होते हैं और जो जिला योजना समिति है उसमें कितना था, चार बटे पाँच। ये अंतर है दोनों में। बाकी कार्य फंक्शन वगैरह सब राज्य विधानमंडल तय करता है। और इसमें भी एक अध्यक्ष होता है, अध्यक्ष का वही कार्य है जो जिला योजना में था, यानी यहाँ भी एक जो अध्यक्ष है अध्यक्ष क्या होता है कि ये जो आ, समिति द्वारा अप्रूव्ड योजनाएँ होती हैं उनको राज्य सरकार के पास में भेजना, यानी महानगर योजना समिति जो भी अनुमोदित करता है योजनाएँ, उनको राज्य सरकार तक भेजने का कार्य अध्यक्ष करता है। तो उसको सेम पॉइंट वही आप लिख लीजिए जो पहले हमने बताया था। चलिए, अब हमने आपको बताया था अभी कि आठ प्रकार के नगरीय सुशासन जो हैं वो भारत में देखने को मिलते हैं, तो वो आठ कौन से हैं वो देख लीजिए आप, उसमें कैसे वो आते हैं, कौन-कौन से हैं। देखिए, भारत में आठ प्रकार के नगरीय सुशासन हैं। देखिए, आठ में सबसे पहले तो आपका आता है नगर निगम। अभी जो हमने नगर पालिकाओं में सबसे बड़ा रूप बताया था नगर निगम, म्युनिसिपल जो है कारपोरेशन। नगर निगम सबसे बड़ा होता है, तो आपको पता ही है कि ये तो संविधान से ही इसको अप्रूव किया गया है कि ये बनाना है आपको चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा कि जो बड़े-बड़े नगर हैं वहाँ पे नगर निगम स्थापित किया जाएगा। नगर निगम में एक्चुअली इसमें तीन प्राधिकरण होते हैं। इसमें जो है तीन प्राधिकरण होते हैं। नगर निगम काफ़ी बड़ी संस्थाएँ होती हैं ये। इसमें तीन प्राधिकरण होते हैं। एक होता है नगर परिषद, जो आप बड़े शहरों में आप देखते हो पार्षद का इलेक्शन होता है और इसमें एक मेयर होता है। तो इस नगर परिषद में जो है इसमें पार्षद होते हैं प्लस जो है एक अध्यक्ष होता है। पार्षद प्लस एक इनका अध्यक्ष होता है जिसको मेयर कहा जाता है। मेयर भी कहा जाता है या इसको महापौर भी कहा जाता है। महापौर कई नाम है इसके। तो जो नगर परिषद होती है यही इलेक्टेड बॉडी है, यानी कि जो इलेक्शन होता है वही नगर परिषद के लिए होता है, जिसको नगर निगम में नगर परिषद है। तो इसमें पार्षद के इलेक्शन होते हैं और अध्यक्ष अध्यक्ष का इलेक्शन हमने आपको अभी पहले पढ़ा रहे थे तो बताया था कि अध्यक्ष का इलेक्शन डायरेक्ट भी हो सकता है, इनडायरेक्ट भी हो सकता है। तो ये राज्य विधानमंडल तय करता है, लेकिन पार्षद यानी सदस्यों का इलेक्शन जो है वो डायरेक्ट होता है जनता द्वारा। ये पार्षद क्या है? ये सदस्य हैं, ये सदस्य हैं और अध्यक्ष को मेयर या महापौर कहा जाता है। अब दूसरी जो बॉडी होती है इसमें वो होती है स्थायी समिति।
समिति समिति काफ़ी बड़ी बड़ी होती हैं और ये किस लिए होती है समिति? ये जो है सहायता के लिए होती है, सहायता हेतु कार्य में। देखिए जो मेन डिसीजन का वर्क है वो पार्षद और अध्यक्ष करते हैं, पार्षद मीटिंग करते हैं, अध्यक्ष जो होते हैं वो एक आ, उस मीटिंग की अध्यक्षता करते हैं। यहीं पर डिसीजन होते हैं और उन सब डिसीजन को जो है सहायता करने के लिए एक समिति होती है जिसको स्थायी समिति कहा जाता है और ये सहायता करते हैं। और तीसरा जो होता है इसमें होता है आयुक्त, नगर आयुक्त। ये जो होता है ये इसे लागू कराता है, लागू कराना यानी कि ये समझ लीजिए ये कार्यकारी अधिकारी है, कार्यकारी अधिकारी है ये, ये लागू कराता है इन डिसीजन को जो नगर परिषद और स्थायी समितियां मिल करके जो भी प्लान तैयार करते हैं उसको कौन एग्जीक्यूट करता है तो वो आयुक्त करता है। और जो आयुक्त होता है वो राज्य सरकार के द्वारा नियुक्त किया जाता है और ये आईएएस कैडर का अधिकारी होता है। ये जो है ये राज्य सरकार द्वारा, राज्य सरकार द्वारा लाया जाता है और सामान्यतः ये आईएएस होता है। तो ये आयुक्त, तो आप नगर निगम जहाँ भी देखोगे वहाँ पर ये तीन बॉडी हैं जो काम कर रही हैं। नगर परिषद इलेक्टेड बॉडी है, स्थायी समिति बनती है उसी में, और आयुक्त जो होते हैं वो सरकार द्वारा नियुक्त हैं, ये कार्यकारी अधिकारी हैं, ये ऑफिसर हैं और ये आईएएस होते हैं। तो इसके बाद दूसरा होता है नगरपालिका। नगर पालिका, नगर पालिका में हमने आपको बताया कि नगर पालिकाएँ, छोटी नगर पालिकाएँ जो होती हैं वो छोटे शहरों वाली नगर पालिका परिषद, और जो अभी अर्धनगरी हैं वो नगर पंचायत होती हैं। ये भी नगर पालिका का एक सबसे बड़ा रूप है। यहाँ पर इसको दो जगह हमने बताया आपको, नगर पालिका में ही नगर पंचायत भी आ गई। तो नगर पालिका में भी बिल्कुल ऐसे ही तीन प्राधिकरण इसमें भी होते हैं। यहाँ भी एक जो नगर की परिषद होती है उसका एक अध्यक्ष होता है जिसको नगर अध्यक्ष कहा जाता है, और सदस्य होते हैं, और एक इसमें भी समिति होती है और एक कार्यकारी अधिकारी भी होता है जो यहाँ के लिए एक कार्यकारी अधिकारी जो होगा वो राज्य सरकार द्वारा नियुक्त किया जाएगा, और जो अध्यक्ष और सदस्य होंगे वो इलेक्टेड बॉडी होंगी, यानी तीन यहाँ भी हैं फंक्शन में। तो ये आपका हो गया नगर पालिका और नगर निगम। ये सब क्या है? ये चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा संवैधानिक दर्जा प्राप्त नगर हैं। अब इसके बाद जो है एक आता है अधिसूचित क्षेत्र। अधिसूचित क्षेत्र, तो वहाँ के प्रशासन के लिए अधिसूचित क्षेत्र समिति होती है। अब ये अधिसूचित क्षेत्र समिति, ये चौहत्तरवें संविधान संशोधन से जन्म नहीं है इसका, ये जो है सरकार द्वारा अधिसूचना जारी करके, यानी कि ये जो है सरकार के राजपत्र में प्रकाशित किया जाता है और उससे इसका गठन होता है। यानी कि ये अधिसूचना जारी करके, अधिसूचना जारी करके इसका गठन होता है। देखिए नगर पालिका में हम जो बताया उसमें आप भ्रमित ना होइएगा, इसमें भी वही तीन प्राधिकरण होते हैं। यहाँ पे एक परिषद होती है जिसका एक अध्यक्ष होता है प्लस सदस्य होते हैं वैसे ही, और यहाँ भी एक समिति होती है और यहाँ भी एक जो है कार्यकारी अधिकारी होता है, कार्यकारी अधिकारी। अधिसूचित जो क्षेत्र होता है वो अधिसूचना जारी करके इसका गठन किया जाता है राज्य सरकार के द्वारा, इसीलिए इसको अधिसूचित क्षेत्र कहा जाता है। ज़्यादा कुछ जानने की और ज़रूरत नहीं है इसमें। चौथा जो है वो है छावनी बोर्ड। छावनी बोर्ड कैंटोनमेंट बोर्ड होता है, कैंटोनमेंट एरिया होता है ये। तो ये ऐसे जगह होती हैं जहाँ पर जो सेनाएं हैं, मिलिट्री है, उसका कोई स्थायी निवास है उस क्षेत्र में, तो वो वहाँ का प्रशासन छावनी बोर्ड के द्वारा किया जाता है, ना कि इस तरह का कोई संगठन बनाने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह कोई संस्था वहाँ पे छावनी बोर्ड बनेगा। तो छावनी बोर्ड कहाँ होता है? जहाँ पे जो है सैन्य, सैन्य बल के निवास होते हैं, रहते हैं वहाँ पे, तो वहाँ पे छावनी बोर्ड बनता है। ये सैन्य बल के जो निवास क्षेत्र होते हैं वहाँ पर होता है छावनी बोर्ड। छावनी बोर्ड का गठन जो है वो 2006 छावनी बोर्ड अधिनियम के द्वारा किया गया है। छावनी बोर्ड अधिनियम केंद्र सरकार का है ये, केंद्र सरकार, क्योंकि सेना से रिलेटेड मामला है तो ये संसद ने ही 2006 में छावनी बोर्ड अधिनियम लेकर के आया। उसी के आधार पे बासठ तिरसठ लगभग छावनी बोर्ड हैं भारत में, तो उससे छावनी बोर्ड का गठन किया जाता है। और ये किसके नियंत्रण में होता है? ये रक्षा मंत्रालय। देखिए हमने पहले भी बताया था, रक्षा मंत्रालय के नियंत्रण में ये रहता है मामला, नियंत्रण में ये छावनी बोर्ड रहते हैं। इनका गठन किस आधार पे किया गया है? छावनी बोर्ड अधिनियम 2006 के आधार पे। अगला देखिए पांचवा होता है नगरीय क्षेत्र समिति। नगरीय क्षेत्र समिति, कुछ क्षेत्रों के लिए नगरीय क्षेत्र समिति जो है टाउन एरिया सोसाइटी का जो है गठन किया जाता है। तो वो राज्य के, राज्य जो विधानमंडल होता है उसके अधिनियम के द्वारा होता है। ये जो है राज्य के अधिनियम से बनते हैं, ये इनका गठन होता है। कुछ जगहों के लिए टाउनशिप, टाउनशिप ये जो कोई बहुत बड़ी बड़ी यानी बृहत, बृहत सार्वजनिक जो उपक्रम है, सार्वजनिक उपक्रम, उपक्रमों द्वारा स्थापित किया जाता है इनको स्थापित। तो यहाँ पे एक प्रशासनिक अधिकारी रखा जाता है जो उस टाउनशिप का पूरा स्थानीय सुशासन देखता है। तो ये बड़े-बड़े जो सार्वजनिक उपक्रम हैं तो उनके द्वारा ये टाउनशिप स्थापित की जाती है। तो ये टाउनशिप जो है वो बृहद सार्वजनिक उपक्रमों के द्वारा स्थापित किया जाता है। ये जो अधिसूचित क्षेत्र होते हैं ये औद्योगिक क्षेत्र होते हैं अक्सर, ये औद्योगिक क्षेत्र होते हैं, ये चीज़ आप जान लीजिए, औद्योगिक क्षेत्र। देखिए एक चीज़, ये क्वेश्चन आ सकता है कि अगर किसी क्षेत्र को जो कि औद्योगिक क्षेत्र है, इंडस्ट्रियल एरिया है, उसको अधिसूचित क्षेत्र घोषित किया गया है, तो क्या वहाँ पर नगर पालिका वगैरह का गठन किया जाएगा? नहीं। जहाँ पर अधिसूचित क्षेत्र घोषित कर दिया जाता है वहाँ नगर पालिका का गठन नहीं होता है, क्योंकि वहाँ पे अधिसूचित क्षेत्र समिति का गठन होता है। जो छावनी वाले एरिया होते हैं वहाँ पे छावनी बोर्ड बनाया जाता है। जो राज्य के अधिनियम से कुछ नगरीय क्षेत्र समितियाँ बनती हैं। और टाउनशिप क्या है? टाउनशिप जो है वो बृहद सार्वजनिक उपक्रमों के द्वारा स्थापित टाउन प्लानिंग होती है, टाउनशिप होती है, वहाँ पे रहते हैं लोग, तो उसका प्रशासन एक प्रशासक के द्वारा किया जाता है। अब एक और है जो सात नंबर पे आएगा। सात नंबर पे यहाँ पे हम लिख रहे हैं बंदरगाह न्यास। बंदरगाह न्यास, तो बंदरगाह न्यास जहाँ पे बंदरगाह हैं, जिन जिन जो समुद्र के किनारे आप देखते हो शहर हैं, जैसे कोलकाता है, मुंबई है, इस तरह के बहुत से जो बंदरगाह इलाके हैं, तो वहाँ पर एक अलग से प्रशासक होता है, अलग से मतलब प्रशासन के लिए एक संस्था होती है जिसको कहते हैं बंदरगाह न्यास। पूरे शहर पे नहीं, सिर्फ बंदरगाह एरिया पे। तो बंदरगाह एरिया पे प्रशासन शासन करने के लिए अलग से एक बॉडी होती है जिसको बंदरगाह न्यास कहा जाता है। तो ये वहाँ पे करते हैं, यानी कि ये बंदरगाह, बंदरगाह क्षेत्र में, और आठ नंबर पे आता है विशेष उद्देश्य से गठित संस्थाएँ होती हैं ये, विशेष उद्देश्य एजेंसी, यानी किसी खास उद्देश्य से गठित की गई एजेंसी। ये भी होते हैं स्थानीय स्तर पे, ये भी स्वशासन करते हैं और ये समझिए एक प्रकार से पैरेलल रूप से करते हैं। देखिए जैसे कि आपका एक बड़ा शहर है, लखनऊ है, तो लखनऊ का स्वशासन नगर निगम करता है। नगर निगम ये सब पूरा मेयर वगैरह सब होता है तो वो नगर निगम करता है, लेकिन विशेष उद्देश्य से उसी क्षेत्र में और भी संस्थाएँ जो है स्वशासन का कार्य करती हैं, वो होती हैं विशेष उद्देश्य एजेंसी। जैसे कि इसके उदाहरण देखिए, जो विशेष पर्पज से बनाई जाती हैं और ये किसी क्षेत्र विशेष के लिए नहीं होती हैं, यानी कि ये सब कुछ जो आप देख रहे हो वो क्षेत्र पे डिपेंड है कि ये बड़ा नगर है, छोटा नगर है, ये सेना वाले लोग रहते हैं यहाँ पे, ये ये इंडस्ट्री कोई सार्वजनिक उपक्रम ने डेवलप किया है, ये इंडस्ट्री वाला एरिया है, तो ये किसी एरिया पे डिपेंड प्रकार है नगर के। और ये जो विशेष उद्देश्य वाला है ये जो है देखिए ये क्षेत्र क्षेत्र आधारित नहीं होता है, क्षेत्र आधारित नहीं होता है, ये कार्य आधारित होता है, कार्य या उद्देश्य पर आधारित होता है, आधारित होता है। ये चीज़ अंतर है इसमें विशेष उद्देश्य वाले में। जैसे प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, तो ये पूरे शहर में प्रदूषण नियंत्रण के लिए अपना अनुशासन करता है। तो इसके उदाहरण में है जैसे जैसे देखिए प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, ये क्या करते हैं, ये स्थानीय स्तर पे प्रदूषण नियंत्रण का कार्य करते हैं। दूसरा देखिए जैसे यातायात नियंत्रण बोर्ड, नगरीय यातायात नियंत्रण बोर्ड, जैसे आवासीय बोर्ड, आवासीय बोर्ड, नगर सुधार, नगरीय सुधार न्यास, और हो सकते हैं, और हैं देखिए जैसे विद्युत आपूर्ति बोर्ड, विद्युत आपूर्ति बोर्ड, इसी प्रकार से जल आपूर्ति और मल निकास बोर्ड, जल आपूर्ति एवं मल निकास बोर्ड।
ये सब क्या हैं? ये भी जो है संस्थाएँ हैं जो स्वशासन का ही काम करती हैं, यानी अपने क्षेत्र में ये ये भी प्रशासन का काम कर रही शासन का। तो ये क्षेत्र पर आधारित नहीं है, ये उद्देश्य पर आधारित है, यानी किसी कार्य उद्देश्य के उद्देश्य से बनाया गया। प्रदूषण वाले अपना सिर्फ़ प्रदूषण से रिलेटेड शासन प्रशासन करते हैं, यातायात से रिलेटेड काम करते हैं, ये आवासीय बोर्ड आवास से रिलेटेड इस तरह अलग अलग काम। तो हमने जो आठ प्रकार बताए, ये इसको समझ लीजिए कायदे से कि इसमें जो है ये जो नगर निगम और नगर पालिका वाली बात है, ये चौहत्तरवें संविधान संशोधन के आधार पर ये सब होता है। बाकी जितने भी हैं ये ये अन्य के आधार पर हैं, जैसे कि अधिसूचित क्षेत्र है, छावनी बोर्ड, नगरीय क्षेत्र समेत टाउनशिप, ये सब जो है ये अन्य अधिनियम वगैरह से स्थापित किए जाते हैं। तो इस तरह से आठ प्रकार के नगरीय स्वशासन देखने को मिलते हैं। तो आशा है इस क्लास में आप स्थानीय स्वशासन के नगरीय स्वरूप को, नगर पालिकाओं को समझ पाए होंगे। मिलते हैं एक और बेहतर क्लास के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।